हम सब चाहते हैं कि हमारा जो घर हो उसमें प्रोपर डॉसनी तो मिले ही और साथ में वेंटिलिशन भी हो देखे इतनी बड़ी जो UPVC की विंडो है जो डिवनेबल होती है बहुत ही खुबसूरत लगती है वो हम लोग ने यूज किया है अभी मैं अपने बेडरूम में हूँ यहाँ पर आपको प्रोपर डॉसनी आप देख पाड़े होंगे एक बार आप कैमरा उपर के से अब मैं इसमें जो lights है वो on करता हूँ देखे lights on होगा तो जो आपका bedroom है वो इस तरह से दिखेगा खुबसूरत सा और दीन में आपको light जलाने की बिलकुल ज़रूरत नहीं पड़ेगे अब जो हम लोग ने drawing room बनाया है जब drawing room आप देखेंगे आपको लगेगा कि 2BHK flat अगर कोई दे सकता है वो सिर्फ और सिर्फ एम सान्वेल एलेस्टेट है इस तरह का beautiful खुबसूरत सा हम लोग ने 2BHK flat बनाया है जिसमें आपको lift तो मिली रही है अब ही जो 2BHK का हम लोग फ्लाट देखेंगे जिसका usable area 60 गज मिल जाता है दिल्ली जैसे सहर में मैटर सेशन से तकरीबन एक किलोमेटर की दूरी पे और बहुत ही खुबसूरत और सस्ता 2BHK flat चाहे उसके बेरूम की बात हो चाहे ड्राइंग रूम की बात हो या किचन की बात हो इस पेशिस के साथ साथ आपको खुबसूरत मिल रहा है और उससे भी अच्छी बात क्या है सस्ता है तो देर बिलकुल नहीं कीज़ेगा अगर आपको ये फ्लाट समझ में आएगा क्योंकि इसमें limited फ्लाट है और जो lift है का आप आके हैं वह आपको मिली रही है फ्री और पर पड़ी है अगर ये बिल्डिंग के सामने चलते हैं देखे इस तरह का आपको एक बिटिफिल एलिवेशन देखने को मिल रहा है इतना सुन्दर सा ये बिल्डिंग मनाया गया है क्योंकि जब आपके गेस्ट आएंगे तो सबसे पहले या अपने घर में आएंगे तो सबसे पहले आपकी नजर बिल्डिंग पर परेगी और ये गेटेड है दोनों तरफ गेट दिखाता हूं दीकिए इस तरह एक तरफ इस तरह की आपको गेट मिल जाती है दूसरी तरफ यहाँ पर गेट लिए हुए हैं और बीच में लिमिटेड घर है उसी के बीच में यह हमें एक प्लॉड मिला था जिस पर हम लोग ने घर बनाया था तो बहुत ही प्यारा सा यह गया और साथ में जब करेंगे वह को पार्किंग मिल जाती है अगर मैं उनते आपको कैसे कैसे मिलने वाला है पूंभा है यहां से अपने एंटरेइन लिए यहां आपको जब किचिन है वो मिलता है और इसमें जो हम लोग उलक्तरॉनिक चिमनी लगा है वो आपके हाथ के इसारों से चलेगी यहां आपको ड्राइंग रूम मिल रहा है एक bedroom आपको यहां में जाता है इसके साथ dressing table है wardrobe है और साथ में जो second bedroom है वो मैं दिखाता हूँ इस तरफ आपको second bedroom मिलता है जो बहुत ही ventilated है master bedroom आप कह सकते हैं क्योंकि इसके साथ attached washroom भी मिलता है और जो common washroom है वो आपको यहां मिल जाता है अब drawing room देख लेते हैं detail में देखे जिस तरह का drawing room आपको इस 2BSK के flat में मिलता है इसमें आप बहुत आराम से 6 आदमी बैठ सकते हैं दो पपी यहां दिया गया है बीच में आपको coffee table मिलता है और बड़े size का coffee table हम लोग ने लगा है यहां देखे बड़े size का sofa लगाने के बाद भी यह पूरा space cover हो रहा है अगर आप छोटे size का sofa लगाएंगे तो इसमें और भी जगह दिखेगा जो flooring है उसका हमने जो color रखा है वो wooden type रखा है हलाकि यह tiles है इस तरह के आपको पूरी flooring मिल जाती है और दिवार में जरूर दिखाना चाहूंगा देखे दो दिवार यहां पर मिलती है L type में इस तरह का खूबसूरत सा यहां पर हम लोग ने design एक दिवार में बनाया है देखे बहुत ही bit fill लग रहा है सबसे पहले में यह दिखाना चाहूंगा देखे इस तरह का यह पूरा आपको drawing room में काम करके हम लोग दे रहे है profile light यूज किया गया है और यह दिवार जो बसती है इसमें हम लोग ने कांच का काम किया है और इसमें जो night lamp लगाए गया है इस तरह का beautiful night lamp मिल रहा है अगर आप चाहें तो कहीं भी आप रह रहे हो इस तरह का night lamp आप यूज कर सकते हैं आपके घर में बहुत ही खुब सुरत लगेगा और एक चीज बताना रहे गया था इसी की जो wiring है वो भी हम लोग यहां करके दे रहे हैं आप चाहें तो यहां पर split AC लगा सकते हैं कुछ लोगों का question हो सकता है यहां पर कैसे लगेगा बिल्कुल लग जाएगा इसको थोड़ा हम नीचे कर देंगे उपर split AC अराम से आजाएगा अब बात कर लेते हैं इसमें ceiling की design की जो आपके drawing room को खुब सुरत बनाता है इस तरह का इसमें जोमन मिलता है फॉल्स लिंग के आपको design मिल जाती है फैन लगाने के लिए दो इसमें points दे गए है दो फैन हम लोग इसमें लगा के दे रहे हैं और हाँ जब आप यहां बैठेंगे आपको TV देखने का मन होगा तो उसके लिए बहुत ही खुबसूरत सा और spacious यहां TV पैनल बनाये गया है मैं पूरा दिखाने के कोसिस करता हूँ यह हमें दिवार मिल रही थी तो दिवार को यहां से लोवर्स यूज करके प्रोफाइल यूज करके इस तरह का जो पूरे design है वह हम लोग ने बनाया है जो बहुत ही खुबसूरत लग रहा है यहां TV पैनल आ जाएगा साथ में set box आपका यहां आ जाएगा दो डॉर्स मिल रहे हैं और दो open cabinets आपको मिल रहे हैं और यह सारे slots मिलते हैं close करके दिखाईए यह जो सारे slots आपको मिल रहे हैं जो boxes मिल रहे हैं इसमें आप कुछ decoration के लिए रख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत लगेगा हमने इसमें profile light भी यूज किया है ताकि जब इसमें रॉस्टनी जलेगी तो यह जो boxes होंगे जो सोपी सोंगे वो बहुत खुबसूरत लगेगा इसी के साथ यह देखिए यह common ocean आपको मिलता है इसमें हम लोग ने anti-skreet ties की flooring किये है और ties हम लोग ने roof तक यूज किया है जितनी भी sanitary fitting है चाहे वो shower हो चाहे वो seat हो, taps हो वो सारी चीज़े हम लोग लगा के देंगे अब बात कर लेते हैं bedroom की हलाकि इस flat में एक से बढ़कर एक चीज़ आप देख रहे हैं flat सस्ता भी है हमारे customer के और को phone कर लीजे हमारे पपड़ एक्सपोस को phone कर लीजे और इस flat के बारे में जान लीजे देखे आप देख पा रहे होंगे यहां पर हमने दिवार यूज नहीं किया है यहां हम लोग ने UPVC का जो soundproof सीसा है वो हम लोग नहीं यूज किया है आवाज आपको यहां पर बिल्कुल नहीं आएगी उपर window इसे आप लगा सकते हैं आप मजबूत होता है यह देखे रॉसनिंग के लिए पूरा दिया गया है एक चीज और भी दिखाना चाहूंगा इसमें तीन दोर्स हम लोग ने लगाए हैं देखे दो तो आपका कांच कर रहता है और एक जाली कर रहता है आप चाहे हैं वेंटिलेशन के लिए इसे open कर सकते हैं और जब इसे close रखेंगे तो प्रोपर आपको ventilation भी मिलेगा और हवा भी मिलेगी और अगर चाहते हैं बाहर की आवाज नहीं आए तो आप इसे इस तरह से close कर सकते हैं और इसी के साथ आपको balcony भी मिल जाती है वो भी में दिखाता हूं एक बार balcony दिखाईए balcony में हम लोग tap भी लगा के दे रहे हैं आप अपना washing machine लख सकते हैं उपर तक दिखाईए और दिखे जो balcony का उपर का हिस्सा है वो कितना खुब्सूरत लग रहा है हम लोग ने ओडेन लुक देने की कोशिस किया है अब बात कर लेते हैं अपने इस bedroom की पीछे जाके दिखाईए बड़ा सा इस में bedroom निकाला गया है अगर इस तरह का beautiful आपको फ्लाइट चाहिए या इस तरह का आपके कोई नियर एंडियर है उनको चाहिए तो यह वीडियो जरूर सेर करिएगा और आप कुछ भी आपको चाहिए चाहिए वह वन भी एच के चाहिए चुब्स के चाहिए जरसे मकान चाहिए दिल्ली जैसे ज आपके दिखाए इस तरफ मुवमेंट के लिए आपको यहां अच्छा खासा जगह मिल रहा है और दूसी तरफ भी आपको इस पेस मिलता है इसका जो बैक वाल है उसमें कुछनिंग का काम किया गया है और हम लोग ने यहां स्टोरेज के लिए वार्ट्रॉप भी निकाले ह है हँ और spansन जीरिंग के डिजाइन मिल जाती होगी एक बार दिखाए इस तरह से डिजाइन आपको मिलती है हम लोग नेसमें स्यों वी लाइट्स क्या है और साथ में भी यूज रायाइट है किसमें स्टे सुसे प्राइश शॉइशन के पास 90% क्लोन पेशन देख गश दिखा दीजे इस तरह का इसमें पूरा आपको इस पेस मिल रहा है हम लोग ने टाइस उपर तक यूज किया इसमें भी जितनी सेनेटर फिटिंग है चाहे सीट है शावर है डाइवर्टर है काप से जितनी भी चीजे है वह हम लोग लगा के दे रहे हैं और मैं बता दू इसम चलें अपने मॉडले किचन को देखने वहां पर बहुत ही प्यारी से हम लोग ने इलेक्ट्रॉनिक चिमनी दी है जो हाथ के सारों से चलती है और हां आप हमें इंस्टाग्राम और फेस्बुक पर फॉलो कर सकते हैं क्योंकि रिल सगर देखने आपको 60 सेकंड में पूरे फ इंफर्मेटिव वेबसाइट है वहां पर जा कि जान सकते हैं कि लोन कैसे लेते हैं आपकी इमआई कितनी आई इस तरह का खूबसूरत सा आपको लोस की डिजाइन में हम लोग ने यहां दिवार दिये जिसमें परफाइल लाइट भी हम लोग ने दिया है आपका जो फ्रि अगर नहीं बन पा रहा था तो यहां आपका फ्रीज आ जाएगा और थोड़ा पीछे जाईए और तब पूरा आप किचें का स्पेस दिखाईए नीचे से उपर तक पूरा स्पेस दिखाईए इस तरह की फ्लोरिंग के साथ साथ जो स्टोरेज आपको मिल रहा है इस तरह से जो पूरा आपका किचें है वह दिखने वाला है चलिए उपर जब आप देख रहे हैं तो यहीं मैं दिखाता हूं यहां हम लोग ने फैंसी लाइट दी है बहुत ही खुबसुरा सा लग रहा है साथ में प्रफाइल लाइट भी गई है और रॉसनी की कमी तो बिलकुल नही देखा लेगी इस तरह का जो डिजाइन है यहां पर वह हम लोग ने दिया है देखिए यह जो उडेन है उसका पार्टिशन है तो यह डिजाइन पूरा मिलता है अगर आप चाहते हैं कि बैठे हुए है और आप इस चीज को कवर करना तो यहां एक चिक लग जाएगा उससे कबर भी हो जाएगा तो इस तरह का यह पूरा जो उडेन का डिजाइन है वो आपको मिलता है अब हम बात कर लेते हैं यहां से सिंक की क्लूज करिए देखिए बड़े साइज का यहां पर हम लोग ने साउंड प्रूज सिंक लगाया है बरतन अगर बहुत तेज से भी आप आज नहीं आएगी तीन टाप्स यहां पर लगाके देंगे होट वोटर कॉल्ड वोटर और जो सप्लाई का पानी आता है दिलिजल वोट का उसके लिए यह आपको काउंटर मिलता है तो लोग करके दिखाए इस तरह के पत्थर हम लोग ने यूज किये हैं इस पे कुछ कु नहीं आएगा अब यहां से मैं आपको दिखाता हूँ आड़ो यह गीजर अगर आप रखना चाहते हैं वो यहां पर आ जाएगा उसके पाद दिखें यहां भी स्पेस आपको मिल जाता है और यहां भी आपको स्पेस मिलता है अब जिस चिमनी की हम बात कर रहे थे वो मैं आपको दिखाता हूँ जनेरली टूब इसके में इस तरह का आपको चिमनी नहीं मिलेगा आप हांत की सारों से चला सकते हैं इस तरह से दिखें अब इसका फ्लाप है यह बाहर आ जाएगा और लाइट्स भी यहां से आपको प्रूपर दिखेंगे और आप इसकी स्पीड भ आपको स्ट्रेशन के पास है यहां भी आपको स्ट्रेश के लिए जगा मिलता है और चुकि किछेन हमें लग रहा था कि थोड़ा सा छोटा है तो हमने ऊपर भी यह सारे कामिनेट्स बना दिये देखें इस तरह का तो आपको स्ट्रेश की कमी बिल्कुल नहीं खलेगी सारे जो उपर आपको कैबनेट्स मिल रहे हैं उसमें आप सामान बहुत आसानी से रख सकते हैं अब नीचे मैं आपको दिखाता हूँ देखें यहां बड़े कंट्रेश के लिए आपको स्पेस मिलता है जिसमें गेहुंचाव लानटा यह सब रखते हैं उसके लिए दिया गया ह और तीन यहां यह बड़े-बड़े कैबनेट्स आपको मिल रहे हैं देखें यह जो है उपर दिखाएं कि यह कट्लेडी वेर के लिए दिया गया है इसमें इस्पून है आपका स्मॉल यूटेंसिल्स है कप है स्मॉल बावल है वह आ जाएगा यहां पर आपके प्लेट्स बसा जाएंगे और इस तरफ भी आपको इस पेस मिल जा रहा है यहां देखे एक इस ट्रोडेश यहां भी मिलता है आप चाहें तो यहां पर खाली सिलिंडर रख सकते हैं इस तरह का स्मॉल रहा है और हां खाली सिलिंडर से मैं बता दूं गैस पाइक लाइन आ चुके हैं आप चाहें तो गैस का कनिक्शन भी ले सकते हैं तो इस तरह का बिट फिल आपको किचन मिलता है और जब यहां पर खड़े होंगे तो सामने जो दिवार दिखेगी वो दिखाएंगे इस तरह की जैसे यहां पर खड़े हैं या आपके गेस्ट आते हैं अगर वह आपके साथ क किचन मिखाने हैं तो सामने की जो दिवार है वह इस तरह से बिट फिल दिखने वाली है आपको अब बाड़ी है हमारे सेकेंड बेटरूम की जिसमें हम लोग ने ड्रेसिंग टेबल भी दिया है और बड़ा सा वार्डॉब दिया दिखे इस तरह का बड़ा सा वार्डॉब वह मिल रहे हैं यहां मैं दूसरे तरफ भी आपको दिखाता हूं देखे इस तरफ भी पूरा इस पेस मिल रहा है इसके अंदर दो ड्रॉस भी आपको मिल जाते हैं यहां यहां जो ड्रेसिंग टेबल आपको मिलता है वह दिखे नहीं हम लोग नहीं पर लगा दिया है कोस्मेटिक से लेटेटर कोई आइटम है वह यहां रख सकते हैं और नीचे भी आपको ड्रॉस मिल जाते हैं अब जो बिट लगाए उसकी बात करते हैं छे बाइचे कर यहां चाहिं हम लोग इसमें करके दे रहे हैं इसका जो बाक वॉल है उसमें बिट अपना इससे लगा सके और उपर जो फॉल्सलिंग के डिजाइन आपको मिलते हैं वो इस तरह से जो बहुत ही बिटिफिल डेसेंट और सोवर लुक दे रहा है आपके इस बेडरूम में अब इसमें मैं वेंटलेशन आपको दिखाता हूँ इस तरफ आप आईए यहां वेंटलेशन के लिए यह विंडो भी छोड़ी गई है इस तरह से हमने देखी जो टूबी एचके का फ्लाइट है साथ गज में बना हुआ है जिसमें आपको लिफ्ट मिलते हैं क 90% तक लोन ले सकते हैं और इस तरह का फिर से मैं बोलूँगा अगर बीटिफिल अफ्लाट देखना चाहते हैं लेना चाहते हैं या आपके जो कोई रिस्तेदार हैं जो जानकार हैं वो लेना चाहते हैं उनको जरूर इस वीडियो को शेयर करिए और अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को लाइक जरूर कर दीजेगा और सब्सक्राइब तो करें लीजेगा क्योंकि अगर आप घून रहे हैं तो इस तरह का घर कहां मिलेगा इंसानु रिले से प्राइविट लिमिटेट पे जो दिल्ली जैसे सहर में बिटिफिल घर बना रहा है तो कि यू